नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel sharemarket analysis में। 2023 में निवेशकों ने दबा के पैसा छापा, जिस शेयर में पैसा लगाया वही शेयर ने पैसा बना के दिया। लेकिन एक ऐसा सेक्टर भी है बाजार में जो पूरे 2023 नहीं चला, इनफैक्ट 2022 में भी नहीं चला था, लेकिन उससे पहले इसने इतने बड़े रिटर्न्स बना के दिए कि निवेशकों ने इस, इस सेक्टर में और इस स्टॉक्स में, इनके स्टॉक्स में खूब पैसा लगाया था। लेकिन बीते एक डेढ़ साल में सिर्फ और सिर्फ निराशा और लॉस हाथ लगाया। क्या 2024 में ये सेक्टर चलेगा और इसकी कमाई कहां से आती है और जहां से कमाई आती है क्या आगे सोर्सेज ओपन हो रहे हैं कमाई के दोबारा से? सारी चीजों को एक एक करके कवर करते हैं। तो पहले सेक्टर का नाम बताना चाहूंगा। सेक्टर का नाम है Textile sector. अब टेक्सटाइल स्टॉक्स की बात की जाए तो मैं आपको एक से लेकर 10 नाम गिना सकता हूं जहां आपको clear cut under performance show दिखेगी। सबसे पहला नाम है Lux industries. Lux industries की बात की जाए तो ये साढ़े चार हजार रुपए का शेयर हुआ करता था एक समय पे, और ऐसा नहीं है वो समय बहुत पुराना है, मैं आपको बता दूं वो समय आपका साढ़े चार हजार रुपए का ही एग्जैक्टली मैं आपको हाई बताता हूं कब लगाया। 2021 30 नवंबर वाले, 2021 नवंबर मंथ में इस स्टॉक ने साढ़े चार हजार रुपए का हाई लगाया। उसके बाद ये शेयर वन साइडेड टूटता ही चला गया, टूटता ही चला गया, टूटता ही चला गया और आज ये तेरह सौ रुपए पे ट्रेड कर रहा है। समझ सकते हो आप, तेरह सौ रुपए पे छियालीस सौ वाला शेयर। केवल एक ही ऐसी कहानी नहीं है, बहुत लंबी लंबी कहानियां हैं। चलिए दूसरे स्टॉक की तरफ चलते हैं। डॉलर इंडस्ट्रीज को ओपन करते हैं। आज चार सौ बासठ रुपए पे है, साढ़े छह सौ रुपए का हाई लगाया था इस स्टॉक ने। आगे चलते हैं रूपा इंडस्ट्रीज पे, रूपा पे चलते हैं, Roopa and Company पे 590 का हाई है और 268 पे। और ये जो जितने हाईज बता रहा हूं ना, ये 2021 की तेजी में ही लगे हैं, ठीक है जी। तो ये आपको क्लियरली तीन कंपनियां मैंने डायरेक्टली बता दी जिन्होंने पूरी तरीके से मार्केट को एक समय पे आउट परफॉर्म करा था, लेकिन आज की डेट में इन्हें कोई खरीदने वाला भी नहीं है, क्योंकि इनफैक्ट बहुत सारे लोगों के लिए तो ये नाम भी नए होंगे। स्पोर्ट्स किंग इंडिया 821 पे है, वो तो अभी अभी 821 पे आ गया और साढ़े ग्यारह सौ का हाई है। अदरवाइज आप इस स्टॉक को देखेंगे तो अभी ये तीन चार महीने पहले अगर आप देखें अक्टूबर में इस स्टॉक का भाव सात सौ रुपए था, वहां से लगभग पंद्रह परसेंट तो ये जंप कर चुका है। आप बड़े नामों में आ जाएं जो लोगों के थोड़े से रडार पे रहते हैं, फेवरेट में रहते हैं, अगर उसकी बात करूं तो वर्धमान टेक्सटाइल 386 पे है, लगभग 576 का हाई है। इस बीच में ऐसा नहीं है कि पूरे के पूरे टेक्सटाइल ने खराब परफॉर्मेंस दिखाई है, कुछ अच्छा भी करते हुए दिखे हैं। गोकुलदास एक्सपोर्ट्स का नजर डालिए आप, गोकुलदास एक्सपोर्ट्स की बात की जाए अगर तो इस शेयर ने पूरी तरीके से आउट परफॉर्म करा है इस, अ, मार्केट को। मैं आपके साथ बताना चाहता हूं यहाँ पे गोकुल दास एक्सपोर्ट्स की यहाँ पे मेरे पास नाम सामने आ ही नहीं रहा है एक्चुअली में, तो मैं इसको अवॉइड करता हूँ। बट ये स्टॉक आउट परफॉर्मर रहा है, 400 से 800 रुपए के करीब पहुंच गया है। अभी I think कहाँ ट्रेड कर रहा है पता नहीं है मेरे को, क्योंकि मैं चेक नहीं कर पा रहा हूँ स्क्रीन पे। नेक्स्ट आपके साथ अगर बात करूं तो KPR Mills ने अंडर परफॉर्मेंस शो नहीं करी, इसने आउट परफॉर्मेंस शो करी है। 824 पे ट्रेड कर रहा है, 928 का हाई है, और ये ऐसा नहीं है कि तभी का हाई है, ये अभी हाई लगाया है इस स्टॉक ने कुछ समय पहले ही। आप सभी के साथ और स्टॉक्स की बात करूं अगर मैं, तो एक हमारा फेवरेट रहा है वो है गुजरात अंबुजा एक्सपोर्ट लिमिटेड, जिसे जी ए ई एल के नाम से भी जानते हो, गेल के नाम से। अब गेल गैस अथॉरिटी मत ले जाना, जी ए ई एल वाला। इसकी बात की जाए तो ये 410 का हाई है, 367 पे आ गया है और अभी 250 रुपए पे बीते दो महीने पीछे मैंने आपके साथ शेयर किया है। अब इन कंपनियों में ये जो गिरावट आई है और यहां से क्या दोबारा ये हाइज लगाएंगे अपने, ये सवाल उठता है। चलिए इसको समझते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं, ये जो टेक्सटाइल कंपनीज मैंने आपको बताई, इनफैक्ट एक सबसे बड़ा नाम तो रह ही गया, Trident. Trident की बात की जाए तो 36 पे है, 25 रुपए का लो लगाया है कुछ समय पहले, 6 महीने पीछे, और हाई पता है कहां का है इसका, 70 रुपए का। अभी भी 35 पे ट्रेड कर रहा है, 50% डिस्काउंट पे। अब मैं आपको आता हूं इन कंपनीज की अर्निंग्स पे। इन कंपनीज की अर्निंग्स घटते हुए दिखेंगी आपको, और उसके पीछे सबसे बड़ा कारण है अमेरिका। जी हां, अगर आप ग्लोबल मार्केट्स को इस समय ओपन करके देखोगे तो आपको दिखेगा कि भारतीय इकोनॉमी शाइन कर रही है, जिसकी वजह से जितनी भी कंपनियां हैं भारत पे डिपेंड करती हैं, जितनी कंपनियों का रेवेन्यू भारत से आता है उन्होंने आउट परफॉर्म करा है। एग्जाम्पल के तौर पे ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज या फिर कोई भी एफएमसीजी कंपनी, एग्जाम्पल के रूप में एफएमईजी कंपनी जो ये इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट होते हैं, इनको उठा के देखिए। एग्जाम्पल के रूप में फार्मा से मैनकाइंड फार्मा, क्योंकि जितनी भी वो कंप-, अब सीमेंट ले लो, सब छोड़ दो आप, जितनी कंपनियों का रेवेन्यू भारत से डिपेंडेंट है वो सारी आउट परफॉर्म करी है, और जितनी कंपनियां यूएस, यूके ये सारी डिपेंडेंट है वो सब अंडर परफॉर्म करते हुए दिखे हैं। चाहे IT ले लो आप, या फिर आप फार्मा ले लो, या फिर आप टेक्सटाइल ले लो। टेक्सटाइल का मैक्सिमम रेवेन्यू 60 टू 65 रेवेन्यू यूएस से आता है। जब आपने थोड़े दिन पहले मैंने आपके साथ एक वीडियो भी शेयर करी थी जहां पे वॉलमार्ट ने कहा था कि रिकवरी आ रही है और डिमांड लौट रही है, तो सारी टेक्सटाइल भागी थी और उसी समय Trident भी तीस रुपए से पैंतीस रुपए हो गया था। तो अब आगे क्या लगता है, यूएस रिकवर करने वाला है, क्योंकि अब इन्फ्लेशन काबू में आ रहा है और इंटरेस्ट रेट कट होने की बात चल रही है। अगर ऐसा होता, सॉरी, अगर ऐसा होता है तो यूएस रिकवर करेगा, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं इन कंपनियों पे आपको डायरेक्ट इंपैक्ट आते हुए दिखेगा। तो क्या 2024 में आप इस सेक्टर पे पैसा लगाने वाले हो? कमेंट बॉक्स में बताइए। अभी मैं आपके साथ ये डिस्कस नहीं कर रहा हूं लगाना चाहिए या नहीं, जब चलते दिखेंगे, टेक्निकल्स ब्रेकआउट आएंगे तब मैं बात करूंगा। Ambika cotton भी मेरी एक फेवरेट लिस्ट में रहता है, जो मैंने आपके साथ डिस्कस भी किया हुआ है साढ़े पंद्रह सौ पे, अभी लगभग अठारह सौ रुपए के करीब चल रहा है। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए पूरी प्रॉपर वीडियो थी। होप आप लोगों को ये सारी जानकारी पसंद आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.